नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं BTSC staff nurse के रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जिनको ये मेरी बात अच्छी लगेगी, ये वीडियो अच्छा लगेगा तो ही आप इस वीडियो को देखना, वरना मत देखना, क्योंकि मैं आज कुछ ऐसे ही बात करने वाला हूँ, आपसे कुछ बात बताने वाला हूँ, कुछ बातें शेयर करने वाला हूँ, अपने पर्सनल बातें शेयर करने वाला हूँ, जिसकी वजह से आपको बुरा लग सकता है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, जिनको अच्छा लगेगा वही इस वीडियो को देखना और पूरी लास्ट तक देखना, तभी आपको मेरी बातें पूरी समझ आएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए BTSC staff nurse का रिजल्ट सबको पता है कि क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि इस वजह से नहीं आ रहा है क्योंकि कोरोना है। कोरोना की वजह से पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में, पूरे हिंदुस्तान में लॉकडाउन लगा हुआ है। लॉकडाउन की वजह से कोई भी कार्य हो नहीं रहा है, ठीक है। अब BTSC staff nurse का रिजल्ट अभी तक आउट हो गया। यदि कोरोना का प्रकोप हमारे विश्व में नहीं फैला होता या ये महामारी नहीं आई होती हमारे इंडिया में या विश्व में, तो शायद अभी तक रिजल्ट आपका आउट हो गया होता, आप सेलेक्ट भी हो जाते, आपको मेरिट लिस्ट आपकी जारी हो जाती, आपको पता भी चल जाता कि आप सेलेक्ट हो कि नहीं हो। तो मेन मोटिव मेरा कहने का ये है कि आप इसके पीछे परेशान ना होइए, अपने अगले वर्क पे ध्यान दीजिए, ठीक है। इसके पीछे ना पड़िए, क्योंकि सबको पता है कि आप लोग सबसे पहले अदर स्टेट से जो भी स्टूडेंट हैं वो अपना काउंसलिंग तो करा चुके हैं, रजिस्ट्रेशन बिहार का भी करवा लिए हैं, प्रोविजनल भी उनको मिल गया है। अब क्या करोगे आप, प्रोविजनल तो मिल गया है, अब काउंसलिंग भी करा चुके हो, अब तो अब सारा चीज़ आप कर लिए हो, अब कुछ तो कर नहीं सकते हो भाई। रिजल्ट जब तक आएगा तब तक आपको वेट ही करना पड़ेगा, या साल भर के बाद क्यों ना आए, आपको वेट ही वेट करना पड़ेगा। या तो लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद या तो अपना प्रोविजनल लीजिए, प्रोविजनल के बाद जो ओरिजिनल मिलता है आपका, ठीक है, वो लीजिए, या फिर अपना या तो फिर रजिस्ट्रेशन या तो यूपी में करवाइए, यही कर सकते हैं ना। या तो आप वहीं तक कराइए कि आपका प्रोविजनल मिल गया है, रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं बिहार का, यूपी का रजिस्ट्रेशन बिहार में करा लिए हो, तो आपको वेट ही करना पड़ेगा। तो मेरा मेन मोटिव ये है कि आप उसको ध्यान ना दीजिए, अपने अगले बार पे ध्यान दीजिए, क्योंकि अभी हमको कई जानकारी एकत्रित किए हैं तो हमको पता चला कि 10 मई तक आपके रिजल्ट आउट हो सकता है, लेकिन हम कंफर्म नहीं बता रहे हैं। इस चीज़ को कंफर्म ना मानना कि 10 तारीख तक आपका रिजल्ट आउट हो गया। हमें कहीं से जानकारी पता किए हैं, जानकारी मिली है, हमें जानकारियाँ प्राप्त हुई हैं, तो आप तक बता रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। हमको जो जानकारी मिलती है, हमें जो जानकारी सही लगता है, हम किसी के द्वारा हम आपको शेयर करते हैं, ठीक है।
तो रही बात लॉकडाउन की, तो यदि लॉकडाउन के बाद आपका रिजल्ट आउट होगा, यदि इसके बीच में आउट होता है तो सबसे बढ़िया, 10 तक आपका रिजल्ट आउट हो जाए तो गॉड गिफ्टेड है कि आपका रिजल्ट आउट हो जाए, जल्दी से आप लोग सेलेक्ट हो और जल्दी से आप लोग ज्वाइन करो, ड्यूटी ज्वाइन करो, ठीक है, मेरे तरफ से विश है। और यदि लॉकडाउन के बाद आपका रिजल्ट आउट होता है, यदि सरकार ये सोच रही होगी कि हम लॉकडाउन के बाद ही आपका रिजल्ट आउट करेंगे, या कोई भी जेई का हो काउंसलिंग कराएंगे या रजिस्ट्रेशन कराएंगे, क्योंकि अभी आपका ट्यूटर का काउंसलिंग तक नहीं हुआ है, तो सुनने में ये भी आ रहा है कि ट्यूटर का जब काउंसलिंग बाद में होगा, पहले रिजल्ट को आउट कर दिया जाएगा स्टाफ नर्स के, ठीक है, ये भी सुनने में आ रहा है, ठीक। तो ऐसा होगा तो यदि आपका बीच में रिजल्ट आ गया तो बेटर है, अच्छा है, ठीक है। नहीं आता, यदि सरकार को ये ध्यान में रख रही है कि हम लॉकडाउन के बाद ही रिजल्ट को आउट करेंगे, तो ये एक चीज़ मेरा बात ध्यान में रख लेना कि रिजल्ट यदि लॉकडाउन के बाद आउट होगा तो आपका बहुत ही आपको लंबा टाइम वेट करना पड़ेगा रिजल्ट के लिए, मेरिट लिस्ट के लिए, क्योंकि अभी इतना जल्दी लॉकडाउन ख़त्म होने वाला नहीं है और इतना जल्दी कोरोना का प्रकोप विश्व से हटने वाला नहीं है। जो महामारी कोरोना का चल रहा है इतना जल्दी ख़त्म होने वाला है, क्योंकि आपको पता है, सबको पता है कि 4 मई तक लॉकडाउन हटने वाला था, नहीं हटा, क्योंकि जनसंख्या डेली बढ़ रही है, कोरोना का जो पेशेंट हैं वो डेली बढ़ रहे हैं, घट तो रहे नहीं हैं, तो इसलिए 4 मई तक ख़त्म होने वाला था। लेकिन ग्रीन जोन रेड जोन का अब सॉल्यूशन निकाला गया है कि रेड जोन ये रहेगा जहाँ पे ज़्यादा है वो रेड जोन में है, कम है ग्रीन जोन में है, ऐसे कुछ करके कुछ सॉल्यूशन सरकार ने निकाली है। तो इसके वजह से आपका लॉकडाउन के वजह से जब लॉकडाउन के बाद निकलेगा तो लॉकडाउन देखिए 2 हफ्ते के लिए फिर बढ़ गया, और फिर क्या पता उसके बाद फिर बढ़ने वाला है, फिर बढ़ जाए, तो ऐसे बढ़ते रहेगा, ये लॉन्ग टाइम तक चलने वाला है, आपको वो लॉन्ग टाइम तक वेट ही करना पड़ा। तो मेन मुद्दा मेरा ये है कि आप अपने अगले वर्क पे ध्यान दीजिए, अगला वर्क करिए, इसके पीछे ना पड़िए, क्योंकि सबको पता है कि आप इस चीज़ में ज्वाइनिंग काउंसलिंग सब करा चुके, रजिस्ट्रेशन तक करा चुके, अब कुछ नहीं कर सकते हो आप, वेट करने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते हो, आपको वेट ही वेट करना पड़ेगा, क्यों ना साल भर तक करना पड़े, आपको वेट ही करना पड़ेगा और कुछ नहीं कर सकते हो आप। तो इसीलिए मेरा रिक्वेस्ट है आप अगले वर्क पर ध्यान दीजिए, क्योंकि लॉकडाउन इतना जल्दी ख़त्म होने वाला नहीं। और यदि लॉकडाउन ख़त्म भी हो जाता है तो फिर बिहार सरकार के चुनाव का एजेंडा आ जाता है, क्योंकि बिहार सरकार में दिसंबर वगैरह तक चुनाव होने लगते हैं, ठीक है। तो यदि लॉकडाउन के बाद आपका रिजल्ट आउट होता है तो फिर यदि चुनाव का मुद्दा आ जाए, क्योंकि लॉकडाउन के अंदर तो आपका चुनाव होगा नहीं, लॉकडाउन के ख़त्म होने के बाद ही आपका चुनाव होगा, ठीक है। तो यदि लॉकडाउन के बाद नहीं रिजल्ट होता है तो फिर चुनाव का मुद्दा आ जाएगा, फिर चुनाव के मुद्दे में क्या होता है कि फिर आचार संहिता लागू हो जाती है, तो फिर उसके बीच में आपका रिजल्ट आउट नहीं होगा। फिर चुनाव के बाद यदि ये मैटर चला गया तो फिर आपको बहुत ही लंबा वेट करना पड़ेगा। फिर इसके लिए तो आपको फिर कमर कस के रखो, फिर आपकी वेट तो बहुत लंबा करने वाला है आपका, फिर आप तो बहुत ही लॉन्ग टाइम तक आपको वेट करना पड़ेगा इसके लिए, रिजल्ट के लिए, मेरिट लिस्ट के लिए।
तो यही है मेरा मेन मोटिव कहना। तो ये वीडियो यदि आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो गया तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना ताकि सबको ये बातें पता चले, सब लोग इस चीज़ को फॉलो करें। सो thank you दोस्तों।